साथ शाकाल दोस्तों तुसी वेखरियों डूर स्टैप एजुकेशन पॉइंट उमीद करदां तुसी सारे वधिया हम होगे सो दोस्तों अज जदी अपनी जड़ी वीडियो है ये वीडियो नमबर 15 है जित्थे आपा बाल विकास से सिख्या शास्तर दे कुछ प्रस्णानों डिस्कस करन जा रहे हैं तो ए प्रशन तोड़े प्रीवेस एर दे विचों ही लाए गए इने सो इना प्रशनानों सॉल्व करन तो बाद तो आनू एक बेसिक आडिया जरूर हो जेगा कि तोड़ा जड़ा एक्जाम में जी ओदे विच के हो जे प्रशन ओन गे इस वीडियो नू अपा प्री एस्टेट दी फ्रिक्या होनी है पमाओ पेपर वान होवे पमाओ पेपर टू होवे दोना नू ही त्यान दे विच राकते होए बना रहे हैं ते तुसी इना प्रशनान नू बड़े ही त्यान नल समझना है ते इना नू अटाम्ट करन दी जड़ी कोशिश है जी ओ करनी है तो शुरू कर देया आज जड़ी अपनी वीडियो नू वीडियो नू शुरू करन तो पहलना जेकर तुसी अपने इस चैनल नू अज़े भी सब्सक्राइब नहीं किता है ता सब्सक्राइब बटन दी ज़रूर क्लिक कर ले हो जी ते वीडियो नो शुरू करनतों पहला तुसी एस वीडियो नो भी लाइक कर लेना है ते एस वीडियो नो आधे friends ना भी शियर कर लेना है तो दोस्तों शुरू कर दें आज दे अपने पहले प्रशन तों इस तो पहला आपा लगपग 210 प्रशन हैगे जो सॉल्व कर चुके हैं ते ए अगले प्रशन हैगे है जी Law of exercise is the contribution of which school of psychology अब्यास दे नियम किस school दा योगदान है जी कि ये behaviorism दा है, constructivism दा, gestalt school दा या फिर psychoanalysis दा विवारबाद, रशनात्मक्ताबाद, gestalt school या फिर manovulation दा तो दोस्तों law of learning दे कहलो भी तो आनू ना तेन पार्ट विखर्ण दो मिल दे है जी law of learning दे विच तो आनू law of exercise, law of एकता है जी law of readiness and law of effect law of effect दे विच की होंदा है ते law of exercise दे विच की होंदा है ते law of readiness दे विच की होंदा है वैसे अपा एवी गल कर लेने है कि law of learning जड़ी है ए दित्ती के दे दवारा गई सेगी ये नों mainly Edward Thondike ने जड़ी ए तिन्ने basic learning है गया जी law of learning दिया कहलो भी basic ए रूल्स है गया law है गया ये मेंली Thondike द्वारा दित्ते गय सेगी ते ए दे विच जड़ा फस्ट है जी ओ है law of readiness जे कर आप law of readiness दी गल करिये ए दे विच मेंली ए गल की ती यांदी है जे कर बच्चा जे मान लो भी तुसी बच्चे नों को सिखोना चाओंदी हो ते law of readiness से भी ओ दे विच होनी चाहिए दी है बच्चा जड़ा हो नहीं पढ़ सकता मान लो भी तुसी कल नों क्लास दे विच बच्चे नों पढ़ा रही हो ते बच्चा त्यार ही नहीं तो आड़ी गल सुना नों समझा नों ते तुसी बच्चे नों कहलो भी नहीं पढ़ा सकते law of learning जड़ी है उन्हें टेक प्लिस होएगी दूज़े देविच है जी law of exercise मतलब जो कुछ भी आपा पड़ाया है उन्हों practice वगएरा करवा सकती है exercise करवा सकती है जो देविच ए law of exercise देविच आयांदा है जो कुछ मतलब पड़ा होया तो law of effect की है जी law of effect है जी वो तीसरे नमबर ते होदा है law of effect देविच जो कुछ तुसी पढ़ाया है जेकर वो बच्चे उन्हों मतलब की वधिया लाग रहा है ते की करेगा जी ओधा result तो उन्हों जड़ा वेखण नों मिलेगा मतलब वो positive result वेखण नों मिलदा है जेकर वो बच्चे उन्हों काम करके pleasure नहीं मिलेया मतलब की उन्हों को जादा ही सफर करना पया रहेया ते ओ की करेगा जी ओ उसनों avoid करेगा मतलब की law of learning जड़िया जी फिर take place नहीं हो सकेगी सो option नमबर ते सही जवाब किया जी option नमबर A अगली प्रशन थे अगला जड़ा प्रशन है अगला जड़ा प्रशन है एक यहा जानदा है तुसी ए दसना है जी इते वेखो option नहीं आप पढ़ दें एक वर he should have enough money and property so that he may not have to give tuition question की पुच्छा जा रहा है कि teacher should be resourceful तो अगला की लगता है कि जड़ा जया पकाएगा या फिर as a teacher ओदे कोल पैसे होने चाहिए या property होने चाहिए जदे कार के वो tuition नादा भी ठीक है जी option नमबर B he should have good contacts with higher authorities so that he may not be harmed कि ओदे जड़े contact है कि higher authority नाद होने चाहिए या फिर option नमबर C he should have adequate knowledge to be able to solve the problem of student की ओदे कोल की होने चाहिए जी knowledge होने चाहिए जदे नाद जड़े problems है जी उनानों solve कर सके या फिर क्या साकते है he should have a good reputation among students so that authorities are not able to take any punitive measure against him की ओदे कोल की होने चाहिए जी उदे reputation बहुत वदिया होने चाहिए दी है so authorities उदे खिलाफ action ना लाए सकन so एदे विच्टा तुसी हमें ही eyes close करके जवाब दे सकती है option number C तो अड़ा से ही जवाब होएगा जी क्योंकि बाकी दे option बिलकुल ए गलते ने क्योंकि ओदे विच गल किती हा रही है उसको लेना पैसा ते जाइदाद होनी चाहिए दी है उसनों ट्यूशना दी ना करनी है पैरने बड़ी negative गल किती हा रही है मतलब की as a teacher उनों सुरोथ संपन आपा फेरी कमांगे जेकर उसनों इनना को ग्यान होना चाहिदा है तांकि वो अपने विद्यारत यादिया समस्यावानों हल कर सके option number c is the right answer आपा चाल देना जी अगले प्रशनते ये देवेश तो अनों की पुछा जा रहा है which amendment of the constitution made education free and compulsory for children between 6 to 14 years of age सविदा आन दी केस सोध रही शे तो लाके 14 साल तक दी जड़ी उमर दे बच्ची है गया जी उना नों जड़ी विद्या है वो मुफ्त अति लाजमी कीता गया है कि यो 95th amendment है 94th amendment है 93rd amendment है या फिर 73rd amendment है वैसे दोस्तों ये previous year देवेश चोही प्रशन में लईने तो ये दे विच इना ने option है गालते देतिया हुई या क्योंकि जित्ते तक मैंनू यादा न जड़ी तो ड़ी ये हैगी आशे तो लाके 14 साल तक दी बच्चे आदी जड़ी mainly amendment किती गई सेगी 86th amendment सेगी किनने सेगी 86th amendment दे विच ए गाल किती गई सेगी जबी ए आर्टिकल किड़े दे विच ए गाल लिखी हुई है आर्टिकल 21 ए दे विच ए जड़ी गाल है जी ए लिखी हुई है कि बच्ची जड़ी है गया कि चिल्डरन है गया जी उना नू शे तो लाके 14 साल दे विच आड़े उना नू फ्री सिख्या दित्ती जावे आप्शन नमबर रहते तक कोई है नहीं गा तुसी एना याद कर लेओ 86 अमेंडमेंट दे विच जड़ी गाल है जी कीती गई है अगले प्रशन नो विएक दे याँ अगला जड़ा प्रशन है A backward child is one who is in mid school career is unable to do work for the class next below that which is normal of his age who gave this definition of the backward child मतलब कि एक backward child हुंदा किया है ओदी एक definition किसे दवारा देती गई सेगी और किदे दवारा देती गई सेगी तो उनो विए प्रशन पुच्छा जा रहा है ते definition किया एक वर मैं पिंजाबी चपाड़ के दास दिना इस definition दे विच किहा जा रहा है जो बच्चा स्कूली जीवन दे अद विचकार अपनी उमर मताबिक योग श्रीणी तो इक श्रीणी थली दी जमात दा कम करन विच असमर्थ होए उसनो विद्यक तौरते पश्ड़या होया किहा जानदा है पश्ड़य होई बच्चे दी ए परिपाशा किस वल्लो देती गई है कि एक बच्चा हा, जड़ा की है जी, ओक है लो कि उतने अदो एक सीनियर जड़ा बच्चा है या ते एक जूनियर बच्चा है अब ओधे जूनियर बच्चे तो भी की ही जी, हो दा जड़ा मैंटल लाइवाल है काट टा ओट थीक्आ जी मतलब कि बैकवाड चार्ड वन who is mid school career is unable to do the work for the class next below that which is normal for his age ते एज जड़ी definition दिती सीगे कि ये थौन डाइक ने definition दिती सी Cyril Bert ने दिती सी Berton ने दिती सी या फिर TKA मैनन ने दिती सी अथे जड़ा तो अड़ास ही जवाब है जी ओ है Cyril Bert ने जड़ी एज डेफिनेशन है जी उना दिती गई सीगी जड़ी ये गाल लिती लिखी होई है ते होना पाचाल देयां अगले प्रेशन ते Culture expectation of male and female behavior are called मर्द अते औरत दे वेवार दियां सभ्याचारक उमीदानों की किहा जानदा है की उनदYU Certzes क्या जानदा है gender types कहा जानदा है gender identities कहा जानदा या फिर gender consistency कहा जानदा है पुमीकामा लेंग दी किसम पिशान या फिर लेंग enact三 T culture expectation of male and female behavior यहनुha जानदा हिक है मतलब society वहल्न या फिर culture देवेचे ज़तो जेन्र नू की क्या कर देता है जि उन्हानों रोल असायन कर देता जान्दे है जे में मन लोग की, जमें हाना वे अकसर तुसी वेक्या होना की काफी जड़े स्टीरो टाइप लोग कुन देया, प्रानी सोच वाले, जो काया दें देया कि फीमेल्स नू केचन दे बेड फ्रें ना चाहिधा है ति मतलब काफी अचिय Dodge जडिया ठीजिंकिंग ति ऑंग में लुख जाहिश और बॉइस दारत राइट सर चौनः लाझ चाहिडा लुख clearly Kummer functioning of his cognitive structure this is called प्याजे बच्चे दी सिख्या नू उस दे ग्याना अत्मक्तांचे दी काम करन दे पद्दर अनसार टालन दास मर्थक है इस अंकल पनू की कहन दे हन तो दोस्तों एदे बच्चे दी प्याजे ने की कहल किती है कि बच्चे दी कहलो ना कि ओधी नीड दे अकॉर्डिंग तेलरिंग दे एजूकेशन मतलब कि सिख्या नू बच्चे दी नीड दे अकॉर्डिंग बनाया जावे एनू कहलो according to the level of the functioning of cognitive structure कि बच्चे दी दुमागी जड़ा level है उदे तोरते उन्हों ते आंदे विच राक दे हुए जदो आपा सिख्या नू बणाया जी education ता जड़ा curriculum है उँ आपा बणाया इनू की कहा जानता है कि उन्हों self learning कहा जानता है पंजाबी विच स्वै सिखन या फिर option number B classification and grouping of education सिख्या दावर्गी करण अते मो दोस्तों मतलब जेकर आपा बच्चे लिए education ओधे दिमागी मतलब ओधे दिमाग दे level नू ते आंदे विच राक दे हुए बना रहे है ठीक है जी ति ओन्हों आपा की कहनने है जी pupil centered education कहने आपा उन्हों child centered education भी कह साकते हो तोसी उन्हों कि विद्याथी केंदरत सिख्या या फिर बाल केंदरत सिख्या तुसी उन्हों कहन दे हूँ आजकाल दा जेड़ा system है जी ओभी child centered education ही है ना मतलब कि जेड़ा जो कोछ भी आपा करीकुलम बणोने हो बच्चे नों ते आंदे विच राक दे होई बणोने है कि बच्चे दा मतलब mental level की है होर भी बहुत सारे factor एदे विच कम कर रहे हूं दे है जी क्योंकि ए एक्सपर्ट्स द्वारा जेड़ा करीकुलम है जी ओ बनाया जान्दा option number C तो अटा सही जवाब होईगा जी चाल दे है आगले प्रेशन ते अगला जेड़ा प्रेशन है morons have an IQ level of मन्द बुद्धी दा जेड़ा IQ पद्धर आँ वेखो तुसी ए मैंना कुछ दिन पहला ही इंटालियांसी दी छोटी जी शौट वीडियो बनाए से कि तुसी वह जुरूर वेख लिए तेन चार वार सुन लियो इते विच मैं तो अनुदस्या से गाना कि जड़े मौरन हों देया या फिर फीबल माइंडेड उन देय तुसी उना नुभी वेख लेख लेओ ते ए जड़ी पीडियाफ है इनुभी तुसी एक बार जरूर रीड कर लेओ मैं उमेद करता तो अनुद ए ज़ी पीडियाफ है जी हलफफुल जरूर होवेगी ए दे विच वेखो मेलने आपा जवाबी वेखना मोरन और फीबल माइ has been given by अंतर द्रिष्टी नाल सिखन दा जड़ा सिना आतए जी एक किस नीदेता है पैवलोब ने देता है वर्सर ने देता है सकेंडर ने देता है या फिर कॉलर ने देता है सो तुसी बड़े ही सोच के समाज के जड़ा ज़वाब है जी ए देना है वेसे इंसाइट थी और लर्निंग, इंसाइट लर्निंग दा मतलव कि यह है, जदो अचानकी तो अनु जड़ा जवाब है जी, किसे भी प्रशन दा, अचानकी तो अटी तमाग देवेच आजवे, Sudden Solution आजवे, मतलव Flash of Understanding दे नाल, मतलव कि Without Any Process of Trial and Error, यह नो तुसे कहने ओजे Inside Theory of Learning, ठीक है जी? सो ए दित्ता की नित सेगा जी ए दित्ता सेगा जी कोलर ने वुल्फ गैंग कोलर द्वारा जड़ी ए थियोरी आ जी ओ दित्ते गई सेगी अप्शे नमब तो उसी डी नू कर सकती हो टेक ते इस दे नाल या आपा चाल देया अगले प्रशन ते अगला जड़ा प्रशन है एदे बारे भी आपा गल कर लाने है इन दे ट्राइल एंड एरर थियोरी ओफ लर्निंग दे लाओ फ एफेक्ट इस अलसो नोन आज ट्राइल अज लर्निंग थियोरी दे बेच जड़ा लाओ फ एफेक्ट है वो किदे ली जाने है जानता है लाओ फ मुशन ले लाओ प्लैजर अड पेन ले या फिर लाओ ज़वाब होना है जी अपा नेक्स कोशन ते आगे एदर वेखो एथे तो अड़ा सही जवाब होना है जी लाओ फ एफेक्ट जदो सेशन शुरू होया से मैं तो अनू दस्य विसे का लाओ फ एफेक्ट दे विच मिली हुंदा किया कि कोई विक एह हो जा रिस्पॉंस जिन पेन मिले आते हो नहीं करूंगे एही जी लाओ फ एफेक्ट दे विच एही एदे अंडर अंडरों दाया जी सो ऑप्शन बर बी टोड़ा किया जी मोख ते दुख दा सुख ते दुख दा सिदांत ऑप्शन बर बीटे करो टेक अपा चाल दे याँ अगले प्रेशन देते and trial and error theory दित्ती कहने सेगी जी एवीदसो, trial and error theory, thon deck द्वारा दित्ती कही सेगी जी, उन चाल देया जी अगले प्रेशन ती अगला प्रेशन वेखो, when a problem is seen as having only one answer, with all lines of thinking, leading to the answer, the thinking is known as dash thinking, जदो समस्यादा सरफ एक ही उत्तर होए, उस उत्तरवल शोदित होण नू, dash सोच कहने हैं, की कहने हैं, मतलब कि जेकर to the point जवाब होए, one answer होए, इस thinking उने तुसे की कहने हो, जी, इस thinking उने तुसे convergent thinking कहने हो, creative thinking नहीं है, divergent thinking भी नहीं है, mental set भी नहीं है, convergent केंदरी मुखी, इतनारे divergent thinking दे विच की जवाब हो सकता, जी, जोदो आपा कोई जवाब to the point ना देए, उदे बहुत सारे आपा ideas दे जवाब देए, ठीक है, जी, जेकर किसे ने कोई question पुच्छा है, एक ता तुसी, ओदा जवाब है, जी, ओकता भी गल है, जी, ओ सिद्धी कहती, जो ओदा to the point जवाब से का, ओ देता, उनों तुसे convergent thinking कहने हो, बट एक को, प्रशन दे जवाब है, जी, ओ, दस तरीके नल देते जान, उनों तुसी divergent thinking कहने हो, तो divergent thinking उनों तुसी creative thinking भी कह सकते हो, option number एथे, A is the right answer, चाल दे आजी, अगले प्रेशन थे, the people with whom a person identify most strongly are called, कि ओ लोग जेना नाड एक व्यक्ती जोरदार साज महसूस करता है, उनों की कहा जाना है, in group कहा जाना है, out group कहा जाना है, referend group कहा जाना है, या फिर them group क जाना है, group दे अंदर अंदर, group दो बार, संकेतिक group या फिर हो रहां दा group, एथे सही जवाब होएगा जी, in group, the people with whom a person identifies most strongly are called, group दे अंदर अंदर, चाल दे आजी, अगले प्रेशन थे, अगला जड़ा जड़ा प्रेशन है, constructivism as a theory emphasizes, रशनात मक्तावाद दासदा जड़ा ह कि जानकारी नू याद रखना हाते, परक समय दसना, परक समय दसना, या फिर option number C, the role of imitation in acquiring knowledge, ज्यान प्राप्त करन वेच, अनू करन दा योगदान, या फिर option number D, none of the above, constructivism as a theory emphasizes, कि ये सिख्ण वेच अधिया अपकदा योगदान, जिथा तक मैननू यादा, ये तुसी एक वर्ड वेखो, एक वर याद वर्ड देखो, construct करना, तो अनू ए थोड़ा बहुता तुसी अंताजा लगाई साकते हो ना, कि बच्चा जदों, आव दी जड़ी knowledge है जी, ओ प्रॉपर रिसर्च करके, खुद ही construct करता है, आव दी previous knowledge according, जो भी उदी knowledge हों दिया, जदों ओ जदा यादकरन दी गल कर रहा है, यह भी नहीं जवाब होएगा, the role of imitation and acquiring knowledge, यह भी imitation दी गल कर रहा है, ज्यान पराप्त करन वीच, अनुकरन दी गल कर रहा है, यह भी गलता है जी, ति मतलब एथे विच ओ जवाब, इना option दे वीच जवाब देता ही नहीं होया, so none of the above लग सकदिया हन, खास्त औरते primary school ना वेच, इस दा किस दा की कारन हो सकदा है, they can better deal with stressful situation, they are ready to work on a lower salary, या फिर they are in a greater need to earn for their livelihood, या फिर they are more apt to perform multiple roles and are also flexible, कि ओ तना पर पूरन सितिया नो वदिया टंग नाल नजट सकदिया हन, ओ का टतन खाते कम करन ली त्यार हन, या फिर उना नो रुजगार दी जादा लोड है, या फिर ओहो कई कम एकठे करन दी योग होंदी हन, अते निमर भी, दोस्तों सोच के दसों की जवाब होएगा जी, they can better deal with stressful situation, ठीक है मन लेने है, they are ready to work on a lower salary, क्यों होई, girls क्यों lower salary दे कम करन, तो अनू की लगदाएगा सही या, ठीक है जी, they are ready to work on a lower salary, क्यों का तनकाते कम करन ली, त्यार हान, मैंनो लगदा निया जवाब होगा, अगे वेखो, they are in a greater need to earn for their livelihood, ये ता मेल से भी है जी, मतलब कि मेल से भी काफी, उना नो भी नीड है गी या, बट एथे एगल भी ठीक निया है, बट आप्शन अब D वेखो, they are more apt to perform multiple role and are also flexible, क्यों कई का में कठे करन दे योग हुंदी यहान, आते निमर भी हुंदी यहान, ठीक है जी, ये दे करके ही, ये जड़ा व्यू आजी, उन्हें सब्ट किता गया है, कि female can be better teachers, especially at the primary school level, ठीक है जी, so option number D is the right answer, एथे इना चारा दे वीचों मैंनो त लाग रहा है, तो अन्हों केड़ा लाग रहा है आजी, तुसी भी दस्यो, option number रहते तो ओटा वैसे सही जवाब है, okay, option number D is the right answer, चाल दिया आजी अगली प्रेशन ते, अगला जड़ा प्रेशन है, एदे विच की पोचर रहा, if a child writes 16 and 61 and get confused between B and D, this is a case of, कि ये visible impairment है, mental impairment है, learning disability है, या फिर, mental retardation है, जे बच्चा 16 लिखता है, तो B ये थे, D विच उलज जानदा है, एक case है, दिरिष्टे विकार दा, मानसिक विकार दा, सिखना योगता दा, या फिर, मद बुद्दी दा, दोस्तों, मैं तो आनू, last time भी दस्यासेगा, जदो मैं learning disability, वाल एक short video जी, एक learning disability है, जे कोई बार time नाड, सही भी हो जान दी है, जेकर time सिरते आन देता जावे, ठीक है, जी, so option number में थे, सिखना योगता, इस दा right answer, इस दे नाड़ी चाल दे हैं, जी, आप आज दे, last question ते, जड़ा last question है, who among the following psychologists explain intelligence in term of primary mental abilities, ठीक है, जी, हीट लेके है विच्च इस देना है, इस तो पहला, मैं उवड़े पीस्ती भी लाए चाल दा, जड़ा कि मैं तो अनूँ दो चार दिन पहला ही explain कीता सी, हाथ उसी page वेख साकते हो, जी, मैं ये तो अनूँ मिला दा कल परसूँ ए explain जा भी किता सेगा, आ वेक्खो, मैं ते 10 है विसी, थरस्टन दा पी एमे, थरस्टन दा की है, प्रैमरी मेंटल एबल्टी, ठीका है जी, जेदे बिच इन्हा ने क्रिटिसाइज किता सेगा, जी फेक्टर नूँ, इन्हानेस मेंगी सेवन प्रैमरी मेंटल अबल्टीज दी गाल किती से, जी, फेक्टर आब इंडपेंड़न एजी, एबिल्टी वी तो वरबल एबिल्टी डबलू तो वर्ड फ्लूएंसी एम तो मैमरी आर तो रिजनिंग ठीक है ना जी सो दोस्तों मैं जिद्नियां भी शौट वीडियो बना रहे हो तो अटली बहुत जादा इंपॉर्टेंट है या ने जी ठीक है जी ते तो अटा की जवा सब्सक्राइब कर लो ते बैल आइकन भी प्रेस कर लो क्योंकि असी एस तरह दियां इंफॉर्मेटिव ते इंटर्स्टिंग वीडियो उप बनाऊते रहने या तो इजाज़त देओ जी थैंक्यू सू मच फर वाचिंग गॉड ब्रेस यूओ